सो फ्रेंड आपने कभी ना कभी इस तरीके के ऐड तो देखे होंगे भाई। ये एक Solar light है भाई, जो बाहर के एरिया में लगा दो। इसमें बैटरी पड़ी हुई होती है एंड ये सोलर से चार्ज होती है। ना आपको बिजली देने की जरूरत है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ये ऑटोमेटिक ऑन होती है, ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है भाई। सो फ्रेंड देखते हैं इसको भी, क्या ये लाइट हमारे काम आ सकती है। तो चलिए मंगाते हैं इस प्रोडक्ट को और देखते हैं इसकी सच्चाई। Solar interaction wall lamp, यहाँ देखिए फ्रेंड ये आ गई लाइट। ओह, ये तो बॉक्स तो अपने आप ओपन हो गया। ये मिल जाती है हमको एक छोटी सी यूज़र मैनुअल और यहाँ पर वॉल में माउंट करने के लिए मिल जाते हैं कुछ क्लिप। ये आ गई भाई Solar light. यहाँ से ये कुछ स्क्रू खींच दिए जाएंगे एंड ये वॉल में इस तरीके से सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर मिल जाता है आपको वन what का सोलर पैनल, बैटरी को चार्ज करने के काम में आएगा। और यहाँ पर कुछ एलईडी मिली है, इसमें एलईडी की संख्या भाई वो है वन हंड्रेड, सौ एलईडी इसमें देखने को मिल जाती हैं, जो काफ़ी ज़्यादा ब्राइटेस्ट होने वाली है मेरे हिसाब से। इसमें छह सौ से नौ सौ ल्यूमेंस तक की ब्राइटनेस आपको मिल जाती है। यहाँ पर, अ, मोशन डिटेक्टर लगा हुआ है भाई। अब इसमें फीचर भी अलग-अलग है, मैं आपको बताऊंगा। ये फुल्ली पैक है, वाटर प्रूफ है। सो फ्रेंड अब बात कर लेते हैं भाई इसके मोड के बारे में। इसमें तीन तरीके के मोड दे रखे हैं इन्होंने। यहाँ पर ये लगा हुआ है ना मोशन डिटेक्टर, एंड यहाँ पर मिल जाता है आपको एक बटन, ठीक है, ये स्विच का बटन है। यहाँ से आप मोड इसके चेंज कर सकते हैं। अब इसमें मोड कौन-कौन से हैं? नंबर वन तो मोड ये है भाई, जैसे आप इसको कहीं पर भी सेट कर देंगे गार्डन में या फिर कहीं पर भी इस तरीके से। इसमें लिखा हुआ है कि तीन से पाँच मीटर की दूरी से अगर आप इसके गुजरेंगे तो ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। मतलब नाइट की बात कर रहा हूं मैं। अगर वहां पर कोई भी मोशन नहीं होता है, आप दोबारा उस तरफ नहीं जाते हैं, मतलब तीन से पाँच मीटर की दूरी पर इसके कोई नहीं होता है, तो ये पंद्रह सेकेंड बाद ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। तो ये हो गया इसका पहला मोड। एंड सेकंड मोड भी कुछ इसी तरीके का है, जैसे ही आप उसके सामने जाते हैं तीन से पाँच मीटर की दूरी पर तो ये ऑन हो जाता है ऑटोमेटिक, बट थोड़ी लो लाइट पे ऑन होता है, फिर उसके बाद ब्राइटेस्ट होता रहता है। तो ये हो गया इसका सेकंड मोड। भाई इसके तीसरे मोड की बात करें तो भाई तीसरा मोड इसमें, अ, मोशन डिटेक्ट करना नहीं है, बस ये डे नाइट को कवर करेगा। सूरज की किरणें इसके ऊपर पड़ेंगी तो ये बैटरी को चार्ज करेगा, उसके बाद ये एलईडी जो है ऑफ हो जाएंगी। सूरज की किरणें पड़ना बंद हो गई, मतलब शाम का टाइम हो गया, नाइट का टाइम हो गया, अंधेरा हो गया, सूरज की किरणें पड़ना बंद हुई तो ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। और जैसे ही सूरज पड़ेगा तो ये फिर से ऑटो ऑफ हो जाएगी। फ्रेंड ये जो लाइट है इसको आप बाहर के एरिया में सेट कर सकते हैं, जैसे गार्डन हो गया एंड गेट के पास वाली जगह हो गई, तो इस तरीके की खुली जगहों पर आप इसको सेट कर सकते हैं। जहां पर खुली जगह होगी तो भाई वो जाहिर सी बात है कि वहां पानी भी बरसेगा, और पानी बरसेगा तो पानी अंदर जाने का भी खतरा जो है ज़्यादा है। तो ये कंपनी कहती है कि वाटर प्रूफ है। तो चलिए देख लेते हैं भाई इसका वाटर टेस्ट करके। तो चलिए अब करते हैं इसका वाटर टेस्ट, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से ही लगाने वाले हैं आप, क्योंकि ये सोलर पैनल जो है आपका ऊपर जाने वाला है, ठीक है। तो अभी हम इसमें पानी छोड़ते हैं भाई, देखते हैं भाई कि पानी अंदर जाता भी है कि नहीं जाता है, तो Water प्रूफ है भी या नहीं है। यहाँ देखिए फ्रेंड, हमने जो है अच्छे तरीके से भाई इसमें पानी डाला है और पानी की तादाद भी कुछ अच्छे तरीके से डाली है। ये देखिए भाई, मुझे लग रहा है पानी भर गया <laughs> पानी भर गया भाई, पानी भर गया इसके अंदर। सो गाइस इतना काफ़ी है, काफ़ी देर से हमने इसमें पानी चलाया। और यहाँ देखिए Water प्रूफ है ये <laughs> गाइस, ये देखिए Water प्रूफ है। तो यहाँ से देखिए पानी की एक लाइन निकल रही है। यहाँ देखिए गाइस, इसकी एलईडी पर पानी आ गया है, ये देखिए। तो Water प्रूफ तो नहीं है भाई ये। तो चलिए फ्रेंड, अब देखते हैं भाई इसके अंदर कितना पानी इकट्ठा हो गया है। तो एक बार खोल के भी देख लेते हैं एंड इसकी बैटरी भी हम चेक कर लेंगे भाई। हाँ देखिए, इसको ओपन कर लिया है मैंने। तो यहाँ की हालत आप देख सकते हैं भाई, कितना ज़्यादा पानी इसके अंदर चला गया। ये देखिए पानी पानी हो गया। और यहाँ पर ये एक बैटरी रखी हुई है इसमें, तो इसमें कुछ एम एच इसमें नहीं लगा गया भाई। यहाँ देखिए कुछ भी नहीं लिखा हुआ कि कितने एम एच की बैटरी है इसमें। चलिए फ्रेंड, इसको हम एक बार ट्राई करके देख लेते हैं। हमने यहाँ पर इसको रख दिया है, फ़िलहाल अभी फिट नहीं किया है, आपको बस ट्राई करके दिखाते हैं। नाइट का टाइम है और इधर आप देख सकते हैं बिल्कुल अंधेरा हो गया। तो अभी जो है फ़िलहाल हम इसका motion sensor देखेंगे भाई, क्या हम इसके पास आएंगे ये बंद होगा, जब दूर जाएंगे तो ये ऑन हो जाएगा। तो ये वाला हमें मोड जो है देखना पड़ेगा। फ़िलहाल ये अभी तो ऑन हो चुका है एंड ब्राइटेस्ट काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो लगभग तीन से पाँच मीटर दूरी तक ये कवर करता है। तो देखते हैं भाई ये बंद होगा या नहीं होगा, ये सब आपके सामने ही होगा जो भी कुछ होगा। ये मोशन को डिटेक्ट करेगा। हम थोड़ा सा दूर चले जाते हैं और हम देखेंगे भाई कि पंद्रह सेकंड के बाद ये बंद होता है कि नहीं होता है।
तो वो वाला लगाते ना मोड इसका।
ये देखिए गाइस, बंद हो चुका है पंद्रह सेकंड के बाद। तो अभी हम थोड़ा सा पास में जाने की कोशिश करते हैं इसके, देखते हैं भाई ये मोशन डिटेक्ट करता है कि नहीं करता। ये देखिए गाइस, ये तो बहुत बढ़िया प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। ये लगभग पाँच मीटर की दूरी पर खड़ा हूँ मैं, पाँच मीटर की दूरी पर इसने मोशन को डिटेक्ट कर लिया और बहुत ही बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। तो मैं अपने कैमरामैन को भेज रहा हूँ। अब जैसे ये देखिए गेट के पास जाएगा, ये देखिए ऑन हो चुका है, तो बहुत ही बढ़िया। और फ्रेंड अब बात करें भाई इसकी ब्राइटनेस की, तो ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा मिलने वाली है। जैसे कि नाइट का टाइम है, मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ तो ये देखिए बिल्कुल ही रोशनी रोशनी हो रही है एंड काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, ठीक है। तो अभी यहाँ की स्थिति आप देख सकते हैं, बिल्कुल ही अंधेरा है। और अब मैं ये ये देखिए, ये देखिए गाइज, मैंने यहाँ पे इसको ऑन किया तो यहाँ पर पूरे एरिए में जो है उजाला हो चुका है। तो ये एक बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ये देखिए गाइस बिल्कुल अंधेरा हो गया। अब मैंने इसको ऑन किया तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल ही उजाला उजाला हो गया। अब बात आती है इसकी बैटरी पर। तो अभी हम जो है इसका जो ऑलवेज़ ऑन मोड है वो वाला सिलेक्ट कर देते हैं, मतलब जो नाइट के टाइम पे ऑन होगा। तो ये है इसका थर्ड मोड, ये वो वाला मोड है। इसमें थोड़ा सा ब्राइटनेस लेवल जो है वो कम मिलेगा आपको, बैटरी बैकअप इसमें अच्छा मिलेगा। ये जलता रहेगा, मतलब जैसे ही नाइट होगी तो ये ऑन हो जाएगा, फिर जब तक बैटरी लो नहीं हो जाती तब तक ये जलता रहेगा। तो अभी हम इसको देख लेते हैं कि इतनी ब्राइटनेस पे ये कितनी देर तक टिकने वाला है। मतलब थोड़ी ब्राइटनेस कम हो गई है, बट देखते हैं भाई बैटरी बैकअप इतनी ब्राइटनेस में कब तक रहता है इसमें। तो ठीक है फ्रेंड, अभी हम आपको बता दें कि कितने घंटे इसने बैटरी को रोका है।
सो गाइस जब हमने इसके बैटरी बैकअप को टेस्ट किया तो मेरे केस में इसने जो है 30 मिनट बैटरी को रोका। मैंने जब लगातार इसको यूज़ किया तो 30 मिनट तक बैटरी रुक गई, जो कि इसकी लो लाइट पे, ठीक है। एंड मैं मानता हूं कि मैंने इसको, चलो मान लो कि फुल चार्ज नहीं किया, ठीक है। तो अगर आप इसको पूरा दिन, मतलब फुल डे अगर आप इसको सूरज की रोशनी में रखेंगे, चार्ज करेंगे, तो लगभग आपको ये बहुत में बहुत एक घंटा बैटरी बैकअप दे जाए, मे बी। ऐसा मैं कह नहीं सकता फिलहाल मेरे केस में तो ये 30 मिनट ही इसने बैटरी को झेला है। बट इसके जो sensor हैं भाई, तो sensor एक बढ़िया काम करते हैं इसके। अगर इसमें हम बैटरी ऐड कर देंगे तो ये बढ़िया काम करेगा। बट इस बैटरी के साथ तो भाई ये तो पॉसिबल नहीं है। बट हाँ, अगर थोड़ी बहुत जगह है जहाँ पर आपको कभी-कभी लाइट जलाना है तो वहाँ के लिए ये बेस्ट है। बट अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करते हैं, मतलब नाइट के टाइम में ऑन ही रखना चाहते हैं, तो भाई इसकी बैटरी इतनी ज़्यादा बेटर नहीं है। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आके आप इसको ईजिली परचेस कर सकते हैं। तो कैसी लगी वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, thank you, bye bye.